बिहार के राजनीतिक में सबसे ज्यादा अगर समस्या झेलना पड़ रहा है तो वो एक ही विभाग है, उस विभाग का नाम है बाल विकास परियोजना। बाल विकास परियोजना में जितने सारे आंगनबाड़ी वर्कर हैं उन सभी लोगों को किस हालातों से गुजरना पड़ता है, ये लगातार हम आपके बीच एपिसोड दे रहे हैं। लेकिन साथ साथ सरकार की जो मंत्री चेंज होता है, जो सरकार की धाराओं में जो नियम को बनाने वाले और नियम को लागू करने वाले और नियम के तहत काम करने वाले मंत्री हमेशा बदलते रहते हैं। इस विचारों पर कभी-कभी ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं कि जहां पर विभाग के एक एक वर्कर, एक एक कर्मचारी यहां तक कि खाने को मोहताज हो जाते हैं। जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक मजदूर से कम रेट में काम कराने वाले मजदूर, हम उसे मजदूर ही कह सकते हैं क्योंकि मजदूर के बराबर रेट भी नहीं मिलता है। अब मजदूर ही तो है, जो आंगनबाड़ी सेविका है, सहायिका है, उनको हमेशा सरकार बदलते रहते हैं, उस विभाग की हमेशा सरकार बदलते रहते हैं। जैसे बिहार में जब आरजेडी के साथ नीतीश कुमार का गठबंधन था, तब बाल विकास परियोजना का जो है मंत्री मदन सहनी हुआ करते थे। अब वही नीतीश कुमार जब एनडीए में चला गया है तो बिहार में दो दो उप मुख्यमंत्री हो गया है। उसके बाद समाज कल्याण मंत्री जो आंगनबाड़ी विभाग के, के बाल विकास परियोजना है, उनका भी जो है मंत्री चेंज होकर के श्री श्रवण कुमार हो गए। अब मुझे ये देखना है और आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को अब ये वॉच करना है कि इन नए सरकार के गठन में जो मंत्री बना है, समाज कल्याण के जो मंत्री बना है श्री प्रेम कुमार जी, अब वो कितना भ्रष्टाचार करते हैं या भ्रष्टाचार को मिटाते हैं। हमारे इन पर लगातार फोकस है और लगातार हम इन पर बातें कर रहे हैं। वही जब नीतीश कुमार आरजेडी के साथ गठबंधन में थे और जब नीतीश कुमार को आरजेडी के साथ सरकार था, तो यही एनडीए के उप मुख्यमंत्री जो अभी बने हैं विजय कुमार सिन्हा जी और सम्राट चौधरी, लगातार नीतीश कुमार के ऊपर आवाज उठाते थे, लगातार तेजस्वी यादव के ऊपर आवाज उठाते थे कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका की वेतन मानदेय करे, वेतन को बढ़ाए। और यही लोग आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को जो है कम्युनिटी के बड़े बड़े अध्यक्ष सचिव को जो है राजनीति के तहत पहल किया था धरना प्रदर्शन करने के लिए।
और यही लोग बिहार में तो क्या पूरे बिहार को जो है इधर से उधर मंत्री लोगों को जो है करते रहते हैं। लेकिन अब वही नीतीश कुमार जो है मंत्री भी एनडीए में जाकर के बन गए, लेकिन तेजस्वी यादव के जगह पर अब जो है विजय कुमार सिन्हा और सम्राट चौधरी, ये दो उप मुख्यमंत्री। जब नीतीश कुमार आरजेडी में थे तो एक उप मुख्यमंत्री थे तेजस्वी यादव, अब एनडीए में जब शामिल हुआ तो दो दो उप मुख्यमंत्री। हमको ये नहीं समझ में आ रहा है कि दो दो उप मुख्यमंत्री को बिहार में कौन सी काम है और किस लिए दो दो उप मुख्यमंत्री बनाया जाता है। क्योंकि एक एक उप मुख्यमंत्री बिहार को कुछ कर नहीं पा रहा है और दो दो उप मुख्यमंत्री जो है बना दिया जाता है। ये सब सरकार की खजाने से जो पैसे हैं किसी भी तरीके से अनलीगल खर्च हो, इसलिए नेताओं लोगों को संरक्षण मिल रहा है और फैसिलिटी दी जा रही है। इन तमामों पर हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन हमको अब ये देखना है कि ये तीन मंत्रियों पर हमारा टीका हुआ है। तीन मंत्रियों पर अब क्या होगा? आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को क्या उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा या उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी या फिर ग्रामीण विकास, समाज कल्याण, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण जो श्रवण कुमार जी हैं, अब वो आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को वेतन मानदेय करेंगे या फिर सरकारी कर्मचारी घोषित करने की कोशिश करेंगे या फिर उन्हें विभाग में जो है, जो सीडीपीओ हर माह तीन हजार रुपये लेती है, तीन से चार हजार, पांच हजार भी लेती है, तो क्या उसमें घुसखोरी और भी ज्यादा होगा या फिर इसको बंद होगा? इन सब पहलुओं पर जो है आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका अब सोच रही। दूसरी बात है कि ये जो उप मुख्यमंत्री जो भी बने हैं, ये तेजस्वी यादव के ऊपर सवाल उठा रहे थे कि उप मुख्यमंत्री है तेजस्वी यादव और बिहार में जो है आंगनबाड़ी सेविका धरना प्रदर्शन कर रही है। अब ये दो उप मुख्य अब ये दो उप मुख्यमंत्री क्या करेंगे? ये आंगनबाड़ी सेविका सहायिका या महिला में जो है आशा, वो लोग भी जो है धरना प्रदर्शन दिए हुए थे। अब ये लोग क्या करेंगे तो अब इन्हीं लोगों को पता है। मुझे तो ये समझ में आ रहा है कि एनडीए की सरकार बनते दो दो उप मुख्यमंत्री के बिहार में क्या जरूरत है, ये तो उन लोगों को ही पता है। लेकिन क्या होगा अब सेविका और सहायिका की, हम तो लगातार इस पर आवाज उठाते हैं कि कम से कम सेविका और सहायिका के ऊपर ये दो दो उप मुख्यमंत्री ध्यान दे, क्योंकि यही लोग थे जो उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को जो है उस समय बदनाम किया करते थे और नीतीश की सरकार में नीतीश को भी नहीं छोड़ा करते थे। सम्राट चौधरी तो यहां तक कह दिए थे कि हम तो पगड़ी नहीं खोलेंगे जब तक कि नीतीश कुमार जो है आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को जो है वेतन नहीं बढ़ाते हैं। तो अब तो सम्राट चौधरी की पगड़ी भी खुल गई और नीतीश कुमार भी जो है एनडीए में शामिल हो गए। लेकिन इन सारे पहलुओं पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं शोषण आम जनता हो रहा है और इन सरकारों के जो मेंटलिटी है, इन सरकारों की जो विचार है, अब क्या होगा। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका जो बिहार में धरना प्रदर्शन कर रही थी, तो नीतीश कुमार तो अपने दिमाग लगा करके धरना प्रदर्शन को खत्म करवा दिए। चयन मुक्ति भी बाद में किया, चयन मुक्ति रद्द भी हो गई। नीतीश कुमार जब आरजेडी के साथ में थे तो दस सौ पचास रुपया सेविका के लिए और दस सौ पच्चीस रुपया सहायिका के लिए भी जो है बढ़ाए। तो अब ये देखना है कि केंद्र सरकार पर नजर तो पहले से टिकी हुई थी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका, ठीक है ना, पूरे मजबूती के साथ अगर ये लोग आ गया है तो अब ये भी देखना बहुत बड़ी सवाल है।